Hi friends, I am going to solving these questions. Question in the given figure, L parallel to M, if S and T be transversal such that S is not parallel to T, find a value of X and Y. सबसे पहले आपको question बोल रहा है कि L जो है, parallel to M है, और S and T जो था है L और M का transversal है, जो काट रहा है, लेकिन जो था आपका S जो है, not parallel to T है, नहीं नूँ parallel, देखो यह कही से कट करें, यह मिल रहा है कहीं जाके, तो यह parallel नहीं है, देन नहीं parallel है, आपको X और Y की value निकालना है, ठीक है, X और Y की value निकालने से पहले आप सोच लो, किसे मानलो, suppose angle 1 मानलो, ठीक है, angle 1, और इससे आप जो था है, इसे मानलो, कितना angle Y नहीं जो, इसे मानलो, आप angle 2 मानलो, क्योंकि easy हुआज नहीं मानलो, तो नहीं निकल पाएगा बाबू, इससे मानना पड़ेगा, ठीक है, तो देखो, angle 1 इसे मानलो, तो देखो, आपको देखो, angle 1 प्लस angle 50 equal to कितना होता है, 180 डिग्री होता है, किसके according, linear pair के according, linear pair के according, जो था, अगर कोई line कट करता है, और एक straight line पे जो angle बनता है, मैसा आदिको, कितना है, इसके linear pair के according, ठीक है, angle 1 की, आपको निकालना, angle 1 equal to 180, आपका प्लस में इसे साइड जागा तो, माइनस वा 50, then आपका 180 में 50 गया, 130 आगया, angle 1 equal to आपका 130 गया, अब देखो भाई, angle 1 और एक्स डिग्री जोता है, क्या equal है, किसके according, corresponding angle 1 equal to angle x, जोता है, equal ता किसे, corresponding है, इसलिए मैंने इस angle 1 माना है, नहीं तो, इससे भी मान सकते थे, इससे मान के जाए, इससे भी मान सकते थे, किसे भी मान सकते थे, फिर उसके बाद आपको, जो sum आपको interior angle लेगाना प्राइश से अच्छा है, इसी इतना आपको short में निकल सके, इतना असानी से बन सके, वो adapt करने चाहिए, ठीक है, देन angle 1 equal to x degree, किसके according, आपका corresponding according, corresponding angle के according, ओके, एंगल 1 कितना है, 130 degree, देन x equal to 130 degree, ठीक है, तो आपका कितना हो गया, x equal to, यह आपका 130 degree हो गया, देन आप चलते हैं, आपको angle y की value को find out करने, तो देखो, सबसे पहले, क्या करो कि angle y को, तो देखो, यहाँ पर भी 65 है, और angle 2 है, तो इसमें भी parallel lines है, और parallel lines को angle बन रहा है, जो कितना होगा, 180 degree होगा, तो आपका angle 2 plus 65 degree, equal to 180 degree, यह भी क्या होगा, linear pair के coding, ठीक है, देन, angle 2 equal to कितना होगा, 180 minus 65 करोगे, कितना होगा, 115 आएगा, ठीक है, मतलब angle 2 equal to 115, देखो, आपने angle 2 इसमें बना था, तो जो आपको 115 आगया, दम देखो, angle जिसमें मानें थो, आप angle 1 equal to, angle x होगा, वह सही, angle 2 equal to, angle y किसके according, corresponding के according, ठीक है, देन, angle 2 equal to, angle y equal to, कितना आपका होगा, एंगल 2 कितना, 150 degree किसके according, corresponding के according, देन, आपका angle y equal to, 150 degree, और आपका x कितना है, 100, 130 degree होता है, ठीक है, प्लीज दोस्तो, अगर आपको video अच्छो लगे, और आपके लिए helpful है, तो प्लीज चैनल को like and subscribe, प्लीज जरू करें, कियोंकि आपका like और subscribe, बहुत matter करता है, दोस्तों, के थैंक यू, आपके थैंक यू, आपके थैंक यू,